मैं जा रहा हूँ सर, है ना। हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with civil buddy में। मैं हूं AMIT SINGH BHADORIYA और आज ये हमारी होने वाली है RSPCB JEE JSO की आखिरी क्लास। और इस आखिरी क्लास में जो एक चीज़ बाकी है हमारी तरफ से, जैसा कि कहा था कि आप खुद प्रिपेयर कर लेना, फिर भी बच्चों की डिमांड आ रही थी, तो मैंने कहा चलो जो एक्ट का जो वीडियो है अलग से एक एक्ट का वीडियो बना देते हैं, जिसमें आपके एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो है आपका वो आ जाएगा। इसके अलावा एयर पोल्यूशन AIR ACT जो था, WATER ACT था, तो इन सभी एक्ट जो थे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो सिलेबस में गिवन है उनके बारे में बात कर लेंगे। साथ साथ में और जो एक दो अमेंडमेंट या एक्ट आए थे उनके बारे में भी बात कर लेंगे। तो अलग से मैंने कहा एक घंटे का आधे घंटे का थोड़ा सा एक वीडियो रख लिया जाए। तो आवाज़ वगैरह प्रॉपर है, सब कुछ सही है, तो एक बार कमेंट करके मुझे बताओ, तो जो क्लास है उसे हम स्टार्ट कर लेते हैं। बताइए, बोलिए। Very good evening, good evening everyone. <clears throat> Comment करके एक बार बता दीजिए कि हाँ गुरुदेव बोले सब कुछ सही है, तो आगे की प्रक्रिया जारी रखते हैं। बताइए, कमेंट कीजिए। बाकी अभी देखो एग्जाम टाइम है तो टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, इसलिए फटाफट से बता दीजिए कि सब कुछ ठीक है, तो मैं सीधे के सीधे बात करता हूँ। अच्छा, अब मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ, जितने भी बच्चे अभी लाइव हैं उनसे ऑप्शन दे रहा हूँ मैं, कमेंट करके बताइए मैं आपको अभी क्वेश्चंस कर क्वेश्चंस दूं डायरेक्टली या मैं थोड़ा बहुत थ्योरी बताऊं, या दूसरा ऑप्शन ये है कि मैं आपसे अभी क्वेश्चन बताता हूं, क्वेश्चंस खत्म करने के बाद लास्ट में मैं थोड़ी थोड़ी थ्योरी बताऊंगा, और जितनी भी ये एक्ट वगैरह जो है सिंगल वे में, मतलब एक जगह पर ये सारे के सारे एक्ट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप उनको वहां से एक बार आप जब भी आपके पास टाइम हो तो आप पढ़ सकते हैं। मतलब आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं, सारे एक्ट सारे अमेंडमेंट वो एक पीडीएफ में एक लिंक में प्रोवाइड किए जाएंगे। एक लिंक में आपको प्रोवाइड करूंगा गूगल का, और उस गूगल ड्राइव के लिंक को जैसे क्लिक करेंगे वो सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। बोलिए। और सुनो, ई बुक जो प्रोवाइड की थी उस ई बुक में तीन चार क्वेश्चंस थे, उनके आंसर गलत हो गए थे, तो मैंने उन्हीं क्वेश्चंस को क्या किया था कि आपके Telegram पर चार क्वेश्चन के रूप में मैंने दिया था। एक क्वेश्चन और भी है आपका उसमें, वो था साइनाइड वाला, है ना, साइनाइड वाला क्वेश्चन था, वो ध्यान रखना, साइनाइड वाला क्वेश्चन भी सही है, उसको भी मैं फिर से अपलोड कर दूंगा Telegram पर। मतलब टोटल पांच क्वेश्चन में गड़बड़ी थी, वो सही करके मैंने आपको सेंड कर दिया है। तो जो Telegram पर मैंने क्वेश्चन सेंड किए वो एग्जैक्टली करेक्ट आंसर्स हैं उनके, ठीक है। चलिए <clears throat> चलो, तो मैं आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, डायरेक्टली क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। जिसको अगर आते हैं क्वेश्चंस, जिसको क्वेश्चन आते हैं वो आंसर देगा, जिसको नहीं आते हैं वो सुनेगा आराम से। और फिर क्या होगा लास्ट में फिर मैं थोड़ी बहुत आपको थ्योरी बताऊंगा उससे रिलेटेड कि कौन सा एक्ट था, वो कब आया था, और बाकी के जो पीडीएफ्स हैं वो पूरी की पूरी आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अगर रेडी है तो बताइए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर जवाब दीजिए। The world the world as world environment day environmental day is celebrated on. तो वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे जो होता है वो कब मनाया जाता है, पहला क्वेश्चन आपसे ये है। चलिए कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। एकदम इजी है, आया हुआ क्वेश्चन है, जवाब दीजिए।
फटाफट बताइए। अमित रेन जी, अगर किसी क्वेश्चन मिस्टेक है तो मुझे सेंड करना, व्हाट्सएप पे सेंड करना, क्योंकि वो बहुत कम समय में बनाई गई पीडीएफ थी तो टाइपिंग वाइपिंग में कई बार हो जाता है। फटाफट बताइए correct question number one. Question number one का जो करेक्ट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर जो होगा वो होने वाला है पांच जून। तो पांच जून को क्या, हर साल पांच जून को एनवायरमेंटल डे जो है वो मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर जवाब दीजिए। The provision for environmental protection in the constitution were made in, तो आपके संविधान में, संविधान में आपके कब ये कहा गया था कि आपके क्या है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो है वो होना चाहिए, उसका प्रोविजन कब दिया गया था, किस ईयर में दिया गया था संविधान में? संविधान में कौन से ईयर में ये बात कही गई थी कि आपके संविधान में कहा गया था कि एनवायरमेंट प्रोटेक्शन जो है उसका प्रोविजन होना चाहिए, तो ये कहा गया था question number two. Question number two इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट होगा, करेक्ट आंसर होगा 1976। 1976 में संविधान में यह कहा गया था कि आपके क्या होना चाहिए, आपके एक प्रोविजन होना चाहिए जिसमें एनवायरमेंट प्रोटेक्शन की बात की गई हो। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर, टाइम वेस्ट नहीं करना है, फटाफट आता है तो जवाब देना, नहीं आता तो ध्यान से सुनना है। द प्रोविजन, और अगर आपको लगता हो कि यार इनके क्वेश्चन जो इनके आंसर्स मैं कहां से देखूं, मुझे तो पता ही नहीं इनके बारे में, तो वेट करो, आपको जो पीडीएफ में प्रोवाइड करने वाला हूं उसमें सारे के सारे अमेंडमेंट और सारे के सारे जो आपके एक्ट हैं वो मिलने वाले हैं एक लिंक में, ठीक है, टेंशन मत लो। The provision for environmental protection in the constitution were made under, तो कौन सा आर्टिकल था जिस आर्टिकल के तहत ये प्रोविजन लाया गया था कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो है वो होना चाहिए, संविधान में कौन सा आर्टिकल था? क्वेश्चन नंबर थ्री, संविधान का कौन सा आर्टिकल था? तो संविधान के दो आर्टिकल थे, आर्टिकल 48A और 51A। 51A का भी कौन सा जी पार्ट, इसमें क्या है ये लाया गया था प्रोविजन कि भैया आपके जो है एनवायरमेंट प्रोटेक्शन है वो होना चाहिए, ठीक है। ईयर कौन सा था? ईयर अभी भी मेरे में है 76। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर। Question number four, the first of the major environmental protection act to be promulgated in India was, तो पहला एक्ट जो लाया गया था, जो एक्ट दिए गए हैं इनमें से कौन सा मेजर एक्ट था जो सबसे पहले लाया गया था? जो आपको गिवन जो आपके एक्ट है उनमें से सबसे पहले कौन सा मेजर एक्ट आया था, ये आपको जवाब देना है। ये इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। मैं चाहता हूं इसका जवाब आप सभी दें। क्वेश्चन का जवाब देने से पहले क्वेश्चन नंबर लिखें कि कौन सा इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर बताइए, देखते कौन आंसर है। हंसराज चौधरी कह रहे हैं WATER ACT ए। हंसराज चौधरी का आंसर है कि WATER ACT आएगा इसका आंसर। बाकी बच्चों का क्या कहना है? देखिए आपके पास में चार एक्ट हैं, तो इनमें जो बाकी बच्चों का भी मोस्टली का कहना है WATER ACT है ना, तो WATER ACT जो है ये सबसे पहले आया था, WATER ACT सबसे पहले आया था। कौन से ईयर में WATER ACT आया था किसी को पता हो तो कमेंट करके बताइए, बताइए। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर, the forest conservation act, the forest conservation act was enacted in the year of, किस ईयर में एनेक्टेड किया गया था फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट? ये शायद कम लोगों को पता होगा, जवाब दीजिए। <coughs> शायद ये कम बच्चों को पता हो, ये क्वेश्चन बहुत कम लोगों को पता हो सकता है, जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा? 1974 का बता रहे हैं WATER ACT, ये बताइए।
Question number, question number five का बताइए, देखिए कि करेक्ट आंसर क्या होगा। Question number five, question number five का करेक्ट आंसर क्या होगा? फाइव का सी बता रहे हैं, फाइव का सी बता रहे हैं क्या? फाइव का सी बता रहे हैं क्या? बिल्कुल, कुछ बच्चे फाइव का सी बता रहे हैं। देखिए दो फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो एक्ट आया था, बी नहीं होगा, डी नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा सी। करेक्ट आंसर क्या होगा? सी आंसर होगा। नाइनटीन एटी, उन्नीस सौ अस्सी में आया था फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, क्योंकि हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ध्यान रखना। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आया था पंद्रह आपके उन्नीस सौ अस्सी में, नाइनटीन एटी में आया था, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। The forest conservation act extended to the whole of India except, जो आपका फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है ये पूरे के पूरे भारत में लागू होता है, बस एक ऐसी कौन सी जगह है जहां ये लागू नहीं होता है? उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, जम्मू कश्मीर और हरियाणा, इनमें से कहां पर आपके फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट लागू नहीं होता है, बाकी पूरे इंडिया में लागू होता है। तो कौन सी स्टेट है ऐसी जहां पर ये लागू नहीं होता? क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में ये एक्ट लागू नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर, penalty for conservation of the provision of the forest act is under. तो जो आपके पेनल्टी जो लगती है फॉरेस्ट एक्ट के तहत, जो पेनल्टी वगैरह लगाई जाती है, तो पेनल्टी कौन से सेक्शन के थ्रू लगाई जाती है? क्योंकि जब एक्ट बनाया जाता है तो एक्ट के चैप्टर्स बनाए जाते हैं, उन चैप्टर में भी सेक्शंस वगैरह लिखे जाते हैं, तो कौन सा सेक्शन होता है जिसके तहत ये पेनल्टी लगाई जाती है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ए, सेक्शन थ्री ए है, उसके तहत यहाँ पर पेनल्टी लगाई जाती है। चलिए question number eight, offences by the authorities and government department in forest act is under. तो जो ऑफेंसेस जो वगैरह जो होते हैं, जो गवर्नमेंट अथॉरिटी या आपके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट वगैरह जो होते हैं वो इसके तहत काम करते हैं, वो कौन सा एक्ट आपका सेक्शन होता है? क्वेश्चन नंबर एट बताइए। तो वो होता है आपका सेक्शन थ्री बी। कौन सा होता है? Section three B. Correct question number eight का करेक्ट आंसर होगा थ्री बी। स्पीड बनाए रखना, टाइम कम है इसलिए मैं ज्यादा रुक नहीं रहा हूं, मैं बस देख रहा हूं कमेंट की तरफ कि आपका आंसर क्या आ रहे हैं। The wild life protection act was enacted in the year. तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार सिविल सर्विसेज में काफी बार पूछा गया है, तो आपको बताना वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था, कौन से ईयर में आया था wild life protection act? Question number nine, wild life protection act, जवाब दीजिए फटाफट, जनता जवाब चाहती है, पूछता है भारत आपसे, क्या होगा करेक्ट आंसर क्वेश्चन नंबर नाइन का? देखते हैं सबसे पहले जवाब कौन देता है। क्वेश्चन नंबर नाइन का डिम्पल जी ने कहा है नाइन का आएगा डी। हंसराज चौधरी कह रहे हैं डी आएगा। हंसराज चौधरी और डिम्पल जी बहुत बढ़िया, आपके जवाब एकदम सही हैं और आपकी तैयारी इसका मतलब सही है। आशीष जी भी सही कह रहे हैं, ईशा जी भी सही कह रही है, राहुल जी भी सही कह रहे हैं। बिल्कुल 1972 में आया था wild life protection act, very good. चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का जवाब दिए, the power to declare an area as a sanctuary और national park of central government, central government is wild life protection act is under. तो कौन सी जगह है वो सेंचुरी है कि नहीं है, नेशनल पार्क बनेगा कि नहीं बनेगा, ये जो डिक्लेयर किया जाती है, जो पावर होती है आपके पास में, ये पावर कौन से सेक्शन के थ्रू आती है, कौन से सेक्शन के थ्रू आती है, बताइए फटाफट बताइए।
तो क्वेश्चन नंबर 10 का करेक्ट आंसर होगा ए, सेक्शन नंबर आपके 38 जो होता है इसके तहत ये पावर आती है कि आप ये सेंचुरी वगैरह जो डिसाइड की जाती है इसके बेसिस पर होता है। समझ गए क्या? चलिए question number 11, the wild life protection act contain. मैंने क्या कहा कि जो एक्ट होता है उस एक्ट में क्या होता है, चैप्टर्स होते हैं, उसमें सेक्शंस वगैरह होते हैं, उसमें डिफाइन किया जाता है, डेफिनेशंस होती हैं, उसमें पावर्स लिखी जाती हैं, कौन किसके पास कितनी क्या पावर होती है। तो ये पूरा पूरा ड्राफ्ट बनाया जाता है। मैं आपको ड्राफ्ट दिखाने भी वाला हूँ जस्ट लेक्चर के बाद में, मैं ड्राफ्ट दिखाऊंगा सबके सबके जो नोटिस है वो दिखाऊंगा, हर एक्ट के अलग अलग थे, कितने कितने चैप्टर थे। तो जो आपको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था इसके चैप्टर कितने थे, 7 चैप्टर थे। कितने थे, 7 चैप्टर थे। क्वेश्चन नंबर 11 का करेक्ट आंसर ए होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पर, the wild life protection act contain. तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में चैप्टर तो हो गए 7, लेकिन इसमें सेक्शन कितने थे? तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर होगा 66। इसमें कितने सेक्शन थे, 66 सेक्शन थे। 66 इसमें क्या बनाए गए, सेक्शन बनाए गए। Question number 13, the water prevention and control pollution act was enacted in the year. तो वाटर जो आपके water prevention and control act आया था ये कब आया था? क्वेश्चन नंबर 13 आपकी स्क्रीन पर, आप 13 का जवाब दीजिए, हम थोड़ा सा जल ग्रहण कर लेते हैं अगर आपकी इजाजत हो तो। पानी वानी पी लें, जल, जल ग्रहण कर लें, कोई समस्या थोड़ी है। चलिए तो करेक्ट आंसर क्या होगा? मुझे जो जवाब आ रहा है वो आ रहा है काफी बच्चों का बी, 13 का बी आ रहा है काफी बच्चों का, तो बी एकदम करेक्ट है। 1974 में आपके the water prevention and control act क्या गया था, एनेक्टेड किया गया, लाया गया था। Question number 14, the water act contain. तो WATER ACT जो था इसमें कितने चैप्टर्स हैं, WATER ACT में कितने चैप्टर्स हैं? क्वेश्चन नंबर 14, तो इसमें टोटल 8 चैप्टर है। कितने चैप्टर हैं? 8 चैप्टर्स बनाए गए हैं, ठीक है, टोटल 8 चैप्टर है, 74 में आया था। अगर आपसे कोई पूछता है इसमें सेक्शन कितने हैं, क्वेश्चन नंबर 15, तो इसमें टोटल सेक्शन है 64। कितने सेक्शन है? 64 इसमें सेक्शंस बनाए गए हैं। तो ध्यान रखना कि एक्ट कैसा होता है, उसमें क्या क्या बनाए जाते हैं। चलिए, the function of central board are given under. तो जो आपका सेंट्रल बोर्ड है, ये सेंट्रल बोर्ड के काम क्या होंगे, क्या क्या फंक्शंस होंगे, इन फंक्शंस के बारे में कौन से सेक्शन में लिखा हुआ है इस एक्ट में, कौन से सेक्शन में लिखा हुआ है? तो ये लिखा हुआ है सेक्शन नंबर 16 में। सेक्शन नंबर 16 में इसकी जानकारी मिलती है। क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर, the function of state board are given under. तो आपके क्वेश्चन नंबर 17 का अभी मैंने बता दिया है, है ना, फंक्शन ऑफ नहीं, अच्छा मैंने पहले सेंटर का बताया था, सेंटर का तो 16 होता है, लेकिन अगर स्टेट का पूछ ले स्टेट बोर्ड का, तो स्टेट बोर्ड का होता है सेक्शन 17। 16 नंबर पर आपके सेंट्रल बोर्ड जो होता है, सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड, इसकी जानकारी मिलती है, और सेक्शन 17 में आपको स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उसकी जानकारी मिलती है कि वो उसके काम क्या क्या है, उसके फंक्शन क्या क्या है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलते हैं। The power to give direction are declare under. तो डायरेक्शन जो प्रोवाइड की जाती है, पावर्स वगैरह प्रोवाइड की जाती है कि सेंट्रल बोर्ड को क्या पावर्स हैं, मतलब किसके पास क्या क्या पावर्स हैं इस एक्ट के तहत। तो ये किसमें लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है आपके सेक्शन नंबर 18 में। 16 में तो था सेंटर के बारे में, 17 में था स्टेट के बारे में, और 18 में क्या है, पावर्स के बारे में, किसको कौन कौन सी पावर गिवन प्रोवाइड की गई इस एक्ट के तहत।
नेक्स्ट आपका in the water act the entire national capital territory of Delhi has been declared as a water pollution prevention control area under. तो ऐसा कौन सा आपके सेक्शन था जिसके तहत दिल्ली को स्पेशली आपको क्या गया अटेंशन दी गई है, डिक्लेयर किया गया कि यहाँ पर आपको स्पेशली ध्यान रखना है। तो कौन सा ऐसा सेक्शन था? क्वेश्चन नंबर 19। तो क्वेश्चन नंबर 9 करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 19 नंबर का सेक्शन था। कौन सा? 19 नंबर का। तो याद से जो नंबर है उन नंबर से याद करके जाना, नंबर से याद करके। चलिए question number 20, the air prevention and control pollution act was enacted in the year. तो कौन से ईयर में, किस ईयर में AIR ACT जो है वो लागू किया गया था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफी बार आया हुआ है, मोस्ट रिपीटेड और इजी क्वेश्चन है और पता भी होगा आप लोगों को। कमेंट कीजिए, बताइए, कमेंट कीजिए कि AIR ACT जो है ये कब लागू किया गया था। AIR ACT मैं देख रहा हूं, जवाब चाहता हूं मैं क्वेश्चन नंबर 20 का क्या करेक्ट आंसर होगा। AIR ACT कब लाया गया था बताइए। तो AIR ACT लाया गया था 1981 में। कब लाया गया था? 1981, 1981 में लाया गया था। ये जो AIR ACT लाया गया था इसमें कितने चैप्टर्स थे, कितने चैप्टर थे AIR ACT में? तो AIR ACT जो लाया गया था एक एक्ट होगा, उस एक्ट में चैप्टर होंगे, चैप्टर में सेक्शंस होते हैं और हर सेक्शन में क्या होता है, एक पर्टिकुलर चीजें डिफाइन की जाती है। फॉर एग्जांपल डेफिनेशंस होंगी उसमें, उसमें पावर्स होंगी, उसके अधिकार होंगे और बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। तो उसमें आपके जो चैप्टर हैं इसमें वो थे पांच, सॉरी इसमें कितने, सात चैप्टर थे, पांच नहीं सात चैप्टर। तो AIR ACT था, उस AIR ACT में टोटल सात चैप्टर थे। कितने थे? सेवन, सात चैप्टर बनाए गए थे AIR ACT में। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 बताइए, AIR ACT जो था इसमें कितने सेक्शन थे? तो AIR ACT जब बनाया गया तो इसमें चौवन सेक्शन थे। कितने थे? 54 सेक्शन थे। क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर 54 सेक्शंस बनाए गए थे। चलिए, noise pollution has been inserted as a pollution in the air act is. तो भैया जो आपके नॉइज पॉल्यूशन है, इस नॉइज पॉल्यूशन को AIR ACT में कब शामिल किया गया था? AIR ACT जो था उसमें ये मान करके कि नॉइज पॉल्यूशन जो था ये भैया ये पॉल्यूशन है और इसको AIR ACT में शामिल किया करो इसको, तो ये कब किया गया था, कौन से ईयर में किया गया था? क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23, तो 1987 में। कब? 1987 में नॉइज पॉल्यूशन को AIR ACT था, उस AIR ACT में शामिल किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, the environmental protection act was enacted in the year. तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो एक्ट है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट कब लागू किया गया था? क्वेश्चन नंबर 24, तो ये लागू किया गया था 1986 में। किसमें? 1986। तो ईपीए 1986 की जो हम हर बात बात करते थे वो एक्ट एक्चुअल में यही एक्ट था। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की, द ईपीए कंसिस्ट यानी एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट कंसिस्ट। अगर कहीं ऐसे मिल जाए ना एन ईपीए तो ये चीज अलग होती है, यूएसईपीए ये मिल जाए तो ये चीज अलग होती है। तो देखो एन ईपीए मिल जाए तो यानी कि ये यूएस की बात कर रहा है, है ना, यूएस की बात कर रहा है। यूएस ईपीए मिल जाए तो यूएस की बात कर रहा है, लेकिन सिर्फ आपको ये मिलता है ना आपको ओनली क्या ईपीए, तो इसका मतलब है भारत का जो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है उसके बारे में बात कर, ईपीए की बात कर रहा है, ठीक है, ध्यान रखना। तो इसमें कितने चैप्टर बनाए गए थे मित्रों? इसमें चैप्टर बनाए गए थे चार, ओनली चार चैप्टर थे। <coughs> एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट में टोटल कितने थे? चार चैप्टर थे। ओके, वेरी गुड। चलिए next question, question number 26, the EPA contain. तो ईपीए जो था उसमें कितने आपके सेक्शंस हैं? ईपीए में कितने सेक्शन बनाए गए? ईपीए में बनाए गए टोटल 26 सेक्शन। कितने? टोटल 26 सेक्शन है। चैप्टर कितने हैं? ओनली चार। चार आपके क्या थे? चैप्टर थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, एनजीओ जो है, ये एनजीओ वगैरह बनाए जाते हैं, फॉर्म किए जाते हैं, तो एनजीओ वगैरह का कुछ सोसाइटी से रिलेटेड या एनवायरमेंट से रिलेटेड बहुत बड़ा योगदान होता है। तो एनजीओ की फुल फॉर्म क्या होती है बताइए? एनजीओ जो होता है, इस एनजीओ की फुल फॉर्म क्या होती है बताइए? एनजीओ की क्या फुल फॉर्म होती है? Question number 27, question number 27, question number 27 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो एनजीओ की फुल फॉर्म होती है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, यानी ऑप्शन नंबर ए। 27 का आंसर क्या होगा? 27 का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। चलिए question number 28, as per section 2A of the environment protection act 1986, environment refer to, जो एनवायरमेंट होता है उस एनवायरमेंट को किस तरह से हम डिफाइन करते हैं, एनवायरमेंट की क्या डेफिनेशन दी गई है एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट में, एनवायरमेंट को कैसे डिफाइन किया जाता है? एनवायरमेंट जो है वो रिलेटेड है वाटर, एयर, लैंड से, ऑप्शन नंबर ए, या the inter relationship which exist among the between water, air, land and human beings, या फिर आपका option number C other living creatures, plant, micro organism property, कौन सा ऑप्शन करेगा? या फिर option number D all of the above. Question number 28 का जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 28, ये जो एनवायरमेंट है इस एनवायरमेंट को कैसे डिफाइन किया जा सकता है, किसके थ्रू, किसके तहत? सेक्शन 2, वो भी 1986 में जो एक्ट आया था एनवायरमेंट एक्ट, उसके थ्रू मैं पूछ रहा हूं आपसे, बताइए। तो इसका सरकारी आंसर बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर किसी बालक के विचार में, किसी मन में अगर चल रहा हो विचार कि यार एक्ट वगैरह थे, इसमें क्या सेक्शन थे, क्या चैप्टर थे, कम समझ में आया, तो मैं एक्ट एक एक करके एक्ट के बारे में थोड़ा थोड़ा सा आपको ब्रीफ नॉलेज दे रहा हूँ, क्योंकि समय बहुत कम है। आपको जो बताया जा रहा है उतना भी अगर आपके दिमाग में होता है तो इससे आप ठीक ठाक आप अटेम्प्ट कर सकते हो, क्वेश्चन सही कर सकते हो। जैसे कि लगभग 28 हमने क्वेश्चन कर लिए हैं और क्लास स्टार्ट हुई है, क्लास को हमने हुए हैं शायद 17-18 मिनट, तो 17-18 मिनट में इतने क्वेश्चन एक जल्दी मैं क्यों कर रहा हूँ? जल्दी इसलिए कर रहा हूँ कि भैया समय, समय नहीं है, समय की मार है, ठीक है। देखिए ये आपको मैं दिखा रहा हूं, ये है आपका 1986 में एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो एक्ट आया था, वो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट में जो चैप्टर नंबर 1 था वो 4 चैप्टर थे। तो पहले चैप्टर में प्रिलिमिनरी चैप्टर था जहां आपको शॉर्ट टाइटल के बारे में, एक्सटेंट के बारे में, डेफिनेशंस के बारे में बताता है। चैप्टर 2 पावर्स के बारे में बताता है, आपके अपॉइंटमेंट्स के बारे में बताता है, कौन कौन से ऑफिसर्स हैं अपॉइंट किए जाते हैं, किसके बाद में कौन कौन सी पावर होती है, रूल रेगुलेशन के बारे में बताता है। चैप्टर 3 बताता है prevention, control and amendment of environment protection act, इसमें एनवायरमेंट के बारे में बताता है, पेनल्टी के बारे में बताता है। चैप्टर 4 में मिसलेनियस जो थिंग्स है उनके बारे में स्टडी मिलती है। तो इस तरह से ही क्या है, ये पूरा का पूरा एक्ट है, एक बार देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, ये आपका एक्ट है। अगर कोई पूछ लेता है, सवाल आया हुआ एग्जाम में, यूपीएससी सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन आया हुआ था कि भैया ये जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट आया 1986, इसकी नींव कहां रखी गई, इसके बारे में सोचा कब गया था? तो इसके बारे में एक्चुअल में क्या था कि जब 19 आपके जून 1972 1972 में स्टॉकहोम में आपके क्या चल रहा था, जब ये मीटिंग हुई थी, कॉन्फ्रेंस जब हुई थी एनवायरमेंट एनवायरमेंट को लेकर कॉन्फ्रेंस हुई, नेशनल कॉन्फ्रेंस जो यूएन वगैरह, जो यूएनसीसी वगैरह की जो चलती है, तो वहां पर ही डिफाइन किया गया था कि हर कंट्री को एनवायरमेंट के बारे में सोचना चाहिए और उसके खिलाफ क्या है कि कुछ ना कुछ एक पर्टिकुलर एक मिनिस्ट्री बने या कोई एक्ट बने या कुछ ना कुछ होना चाहिए।
लेकिन भारत ने क्या है उस समय इतना ज्यादा ध्यान से ध्यान से चीजों को देखा नहीं और चलने दिया। लेकिन बाद में क्या हुआ था कि जब आपके जो भोपाल गैस त्रासदी हुई, उस भोपाल गैस त्रासदी के बाद में समझ में आ गया था कि नहीं यार एक्ट वगैरह जो है ये प्रॉपर वे में अपने यहाँ पे भी होनी चाहिए, क्योंकि यूएस में भी है यूपीए वगैरह, एनईपीए वगैरह बनाए हुए हैं और, और बाकी कंट्रीज में बनाए हुए हैं, तो हमें भी बनाने चाहिए। उसके बाद में हुआ था। तो ये पूछे नाइनटीन सेवेंटी टू स्टॉकहोम जो था वहां से ये करके आगे वहां से प्रेरित था। अब जैसा मैंने कहा था कि चैप्टर वन प्रीलिमिनरी है, यहाँ पे शॉर्ट टाइटल वगैरह दिए हुए हैं, डेफिनेशंस हैं, तो देख लो एनवायरनमेंट है, ये देखो एनवायरनमेंट की ये डेफिनेशन जो मैंने सवाल पूछा था आपसे, तो एनवायरनमेंट क्या होता है, तो एनवायरनमेंट ये एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन क्या होता है, हैंडलिंग क्या होती है, हैजार्डियस सब्सटेंस क्या होते हैं, आपके ऑक्यूपायर्स क्या होते हैं, इनकी ये डेफिनेशंस है, है ना। तो ये सारी की सारी डेफिनेशंस क्या होती है, यानी हर तरह का जैसे जैसे एक्ट होंगे उसमें उस तरह की डेफिनेशंस होगी। जैसे मैं आपको अभी WATER ACT बताऊंगा तो WATER ACT से रिलेटेड और भी चीजें होंगी वहां पर, समझ गए क्या? तो ऐसी चीजें वहां पर लिखी हुई होती हैं। अब जैसे आपके जो पावर्स हैं, अब ये पावर्स के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये सारी की सारी चीजें क्या होती है, एक्ट की होती हैं। इसके अलावा 1986 का जो एक्ट है, इसके अलावा एक आपके एक्ट मैंने बताया आपके 1981 में आया था। कौन सा एक्ट आया था 1981 में? 1981 में आपके एक्ट आया air act, air prevention and control act आया था। समझ गए क्या? दिख तो रहा है ना, अगर मैं ओवरलैप कर रहा हूं तो बोल देना गुरुदेव आप छिप जाइए, है ना, तो मैं छिप जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसमें भी यही सिस्टम है। 1981 में AIR ACT आया था, इस AIR ACT में भी यही था कि आपके जो चैप्टर अलग अलग चैप्टर डिफाइन किए गए। देखो चैप्टर वन में क्या है, चैप्टर टू में क्या है, थ्री में क्या है, फोर में क्या है, इस तरह से फाइव सिक्स और सेवन, सात चैप्टर थे, बिल्कुल सातों चैप्टर के बारे में यहाँ पर क्या है, गिवन है। अब जैसे अगर आपसे पूछ लेता है कि इसमें क्या क्या दिया हुआ है, तो इसमें डेफिनेशन है। जैसे कैसे डेफिनेशन है, जैसे एयर पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, एयर पॉल्यूशन क्या होता है, अप्रूव्ड अप्लायंसेज क्या होते हैं, ऑटोमोबाइल क्या होता है, सेंट्रल बोर्ड जो है, सेंट्रल बोर्ड की डेफिनेशन है, चिमनी की डेफिनेशन है, कंट्रोल इक्विपमेंट की डेफिनेशन है। तो यहाँ पे क्या है, हर चीज की डेफिनेशन, हर चीज के बारे में लिखा हुआ है। सेंट्रल बोर्ड, स्टेट बोर्ड, उनसे प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट के बारे में यहाँ क्या गया है, देखिए, है ना, आपके जो कॉन्स्टिट्यूशन है जो आपके स्टेट बोर्ड के बारे में बताता है उसके बारे में लिखा हुआ है। तो ये सारी की सारी जानकारी कहाँ से मिलती है, इन एक्ट के थ्रू मिलती है। अब हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम इतने बड़े बड़े एक्ट पढ़ पाए, लेकिन हाँ इतना जरूर है, इतना समय है हम इतना पढ़ पाए कि कौन सा एक्ट था, वो कब आया था और किस चीज से वो रिलेवेंट है, क्योंकि अगर एलिमिनेट भी करना है ऑप्शन को तो वहां ये काम कर जाएगा, समझ रहे हो क्या, थोड़ा बहुत तो ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा देखो क्विक रिवीजन मैं बता देता हूँ कौन कौन सा एक्ट कब आया था, ईयर याद रख लोगे, ईयर से भी काम हो जाएगा क्योंकि वहां पर ईयर से काम हो जाता है कई बार। देखिए 1986 जो समय था, 1986 में आपका आया था एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, ईपीए आपके 1986 में आया था। 1986 में इसके अलावा एनवायरमेंट प्रोटेक्शन जो एक्ट आया था, इसी को क्या किया गया था, इसी को सेटल किया गया था और एमिशन डिस्चार्ज वगैरह एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट जो थे उनमें इसको, उसमें भी इसको लागू किया गया। इसके अलावा 1989 में आपके hazardous waste management and handling rule आया था, जिसका ऑब्जेक्टिव था कि आपके जो कलेक्शन जनरेशन जो हो रहा है, कलेक्शन वगैरह हो रहा है, ट्रीटमेंट वगैरह जो हो रहा है, स्टोरेज है, हैंडलिंग है वेस्ट की, कौन सा, हैजार्डियस वेस्ट की, इस पर इन चीजों पर क्या करना था, निगरानी रखना था। 1989 में manufacturing, storage and import of hazardous hazardous chemical rules ये भी लागू किया गया था। 1989 में आपके manufacturing, use, import, export, storage, hazardous micro organism और इंजीनियरिंग ऑर्गेनिज्म सेल्स रूल्स ये भी लागू किया गया। यानी कि हैजार्डियस वेस्ट के रिगार्डिंग अगर पूछे तो 1989 के आसपास क्या है, ये एक्ट आए गए थे। समझ गए क्या? 1981 में क्या होता है, 1981 में आपके पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट और रूल एंड अमेंडमेंट 1992 आया था, जो अमेंडमेंट करता था आपके हैजार्डियस सब्सटेंस के अकॉर्डिंग। इसके अलावा आपके 1995 जो था इसमें आपका आया था national environment tribunal tribunal act, NGT act के बारे में जिसे पढ़ा होगा आपने, जिस सर ने बताया भी था उनके बारे में भी बताया था आपको, तो उनके बारे में आप पूरी की पूरी नॉलेज रखना और आपको पढ़ाया था उसके बारे में ध्यान रखना। 1997 में क्या हुआ था, 1997 में आपके national environment appellate act authority act आया था और ये क्या करता था, ये बेसिकली आपके सेफ गार्ड था ईपीए के थ्रू, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का ही ये सेफ गार्ड था। उन्नीस सौ अट्ठानवे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के दृष्टिकोण से। उन्नीस सौ अट्ठानवे biomedical waste management and handling rule आया था, जो कि एक लीगल बाइंडिंग, आपके लीगल बाइंडिंग था, जो कि आपके हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशंस वगैरह था वहां पर वो अप्लाई करना था, जहां जैसे कि आप हॉस्पिटल वेस्ट वगैरह उनका सेग्रीगेशन करना, डिस्पोजल करना, कलेक्शन करना, उनका ट्रीटमेंट करना, ये इसका उद्देश्य था। इसके अलावा आपके फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ जो है एक्ट वगैरह उनके बारे में बात करते हैं। उन्नीस सौ सत्ताईस जो था उसमें इंडियन फॉरेस्ट एक्ट जो था और अमेंडमेंट नाइनटीन नाइनटी एट फोर के आसपास ये किया गया था, पुराने चल रहे कंसोलिडेटेड थे, लेकिन एक्चुअल में जो अब आजाद भारत के बाद में जो एक्ट प्रस्तुत किया गया था वो था उन्नीस सौ बहत्तर में। उन्नीस सौ बहत्तर में कौन सा था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, इसके रूल उन्नीस सौ तिहत्तर में और इसका एक अमेंडमेंट भी हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसका अमेंडमेंट हुआ था। उन्नीस सौ अस्सी में एक एक्ट और आया था, कौन सा, जो मैंने अभी क्वेश्चन भी पूछा था, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट। इस रूल के बारे में ध्यान रखना, इसके जो रूल्स वगैरह है उन्नीस सौ इक्यासी में लागू किए गए थे, इनमें अमेंडमेंट वगैरह किए गए थे, जो उन्नीस सौ अस्सी में लागू हुआ था। उन्नीस सौ बयासी में आपके एसमेंट एक्ट आया था। उन्नीस सौ अठारह सत्तानवे में एक आया था आपके फिशरीज एक्ट, ध्यान रखना इंडियन फिशरीज जो एक्ट है या आपके जो पुराने ज्यादा ज्यादा पुराने जैसे उन्नीस सौ छप्पन में रिवर बोर्ड एक्ट था, इनसे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, लेकिन अभी करंट के जो है आपके उनसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना। मर्चेंट शिपिंग एक्ट भी था आपके उन्नीस सौ सत्तर के, उन्नीस सौ चौहत्तर में water prevention and control act था, इसके बारे में पूछ लिया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ये क्या करता है, ये जो पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड सीपीसीबी वो है उसके अंडर में ये एक्ट आता है, वो इसको कंट्रोल करता है। वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट जो था इसमें 1977 में इस सेस एक्ट भी आया था इसका, उन्नीस सौ अठहत्तर में इसका सेस रूल भी आए थे उन्नीस सौ अठहत्तर में इसी के। उन्नीस सौ इक्यानवे में आपके आपके कोस्टल आपके कोस्टल रेगुलेशन जोन है वो अप्लाई किया गया था। अगर बात करें एयर की, एयर पे कौन कौन से एक्ट आए थे, तो उन्नीस सौ अड़तालीस में ही फैक्ट्री एक्ट एंड अमेंडमेंट आया था, जो उन्नीस मतलब फैक्ट्री एक्ट आया था उन्नीस सौ अड़तालीस में, तो उन्नीस सौ सत्तासी में उसका क्या किया गया था, अमेंडमेंट किया गया था। उन्नीस सौ इक्यासी में air prevention and control act आया था नाइनटीन एटी वन में। इसके अलावा बात करें तो उन्नीस सौ बयासी में air prevention and control act था, उसके रूल्स आए थे, कौन कौन से रूल होने चाहिए, उन्नीस सौ बयासी में लागू किए गए। उन्नीस सौ बयासी में एटॉमिक एनर्जी एंड एक्ट लागू किया गया था। उन्नीस सौ सत्तासी में आपके air prevention control pollution act में क्या किया गया था, अमेंडमेंट किया गया था। और उन्नीस सौ अट्ठासी में मोटर व्हीकल जो एक्ट है ये लागू किया गया था। तो भैया अब थोड़ा सा जल ग्रहण करना चाहूंगा। रेलगाड़ी जो है, जो रॉकेट था, उस रॉकेट को थोड़ा विराम देता हूँ, थोड़ा दो घूंट पानी पीता हूँ, फिर आगे की बात करेंगे। समय कम है इसलिए मैं भाग रहा हूँ, कोई ऐसा मत सोचना कि गुरुजी तो बस चिल्लाए चिल्लाए जा रहे हैं और भागे जा रहे हैं ना।
आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कौन से एक्ट कब आए थे, क्या था क्या नहीं था, क्योंकि अगर बिल्कुल ब्लाइंड होकर जाओगे तो क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। कई बार क्या होता है बहुत ईजी क्वेश्चन पूछ लेता है, सिर्फ ईयर पूछ लेता है, और आए हुए भी हैं एग्जाम में, आए हुए भी हैं, है ना, कई क्वेश्चन आए हुए हैं जो ईयर ही पूछ लेते हैं सिर्फ। तो यार जब फ्री के नंबर मिल रहे हो तो उन्हें क्यों ना लिया जाए, समझ गए? हाँ हम्म हाँ चलो आगे की बात करते हैं। चलिए आगे की बात करते हैं। इसके अलावा देखिए जैसा मैंने कहा था आपके अलग अलग एक्ट थे, उनके बारे में ड्राफ्ट वगैरह ये आपको मिल ही जाएंगे। इनमें जो इंपॉर्टेंट है थोड़े से उनके बारे में बात कर लेता हूँ। अलग अलग एक्ट थे, ठीक है, नॉइज पोल्यूशन का एक्ट है, आपके AIR ACT है, ये सारे के सारे थे। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट एंड आपको नोटिफिकेशन वगैरह जारी करती रहती है, ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी परमिसिबल लिमिट्स वगैरह होती है, अलग अलग चीजों वो भी आपको वहां मिल सकती है, तो वो भी काफी चीजें हैं, है ना, समझ गए क्या? चलिए एन एस कंसाना जी मनाली आएंगे, बिल्कुल आपका स्वागत है, मनाली में आपका स्वागत है, आप आइए, ठीक है। इसके अलावा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल आया था 2016 में, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल आया था 2016 में, और इसके क्या है क्वेश्चंस भी आए हुए हैं कुछ, इसके प्रीवियस पुराने टाइम पर क्या है कुछ क्वेश्चंस भी आए हुए हैं। प्रतिभा गुप्ता जी ये ये जो पढ़ा रहा हूं मैं एक्ट वगैरह, ये जे डब्ल्यू जे एस ओ से इनका कोई रिलेवेंस रिलेवेंस ही नहीं, कोई रिलेशन ही नहीं है। ये तो क्या है, ये जनरल एनवायरनमेंट की चीजें हैं, ये जनरल एनवायरनमेंट है जो कि कहीं पे भी पूछा जा सकता है। एनवायरनमेंट डे कब आता है, ठीक है, आपसे पूछ लेगा, ओजोन डे कब हो सकता है, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन कभी भी पूछ लेगा। ये वाला एक्ट कहाँ लागू होता है, ये एक्ट कब आया था, ये किसी से पूछा सकता है, ठीक है। ये सारी की सारी जो पीडीएफ है अभी पांच मिनट के बाद जैसे लेक्चर खत्म होगा मैं Telegram कर दूंगा, ठीक है। तो आपके solid waste solid waste management rule आया था 2016 में, ठीक है। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल है, उसके बारे में पढ़ना। इसके साथ में अटैचमेंट होगा आपके जो 2016 में आया था, उसमें मेजर जो चेंजेस वगैरह थे, किसका क्या रोल था किसका नहीं था, वो भी इसमें लिखा हुआ मिलेगा। साथ ही साथ में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो रूल था, इसके क्या साइलेंट फीचर्स थे, ये वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या इसकी एप्लीकेशन थी, क्या ड्यूटीज थी, कैसे कैसे आपको हैंडल करना है सॉलिड वेस्ट को, इसके बारे में कौन कौन सी ड्यूटी है, अर्बन डेवलपमेंट की क्या क्या ड्यूटीज होती है वहां पे, आपकी मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर है उसकी क्या ड्यूटीज होती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर की इसके रिलेटेड क्या ड्यूटीज होती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ पावर की क्या होती हैं। इसके अलावा आपके अलग अलग जो लोकल बॉडीज होती है उनके क्या ड्यूटीज होती हैं, सीपीसीबी की क्या ड्यूटीज होती है इसके रिगार्डिंग, तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो हैं इसमें लिखी हुई हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगी आपके लिए। तो ये तो बात हुई एक्ट वगैरह की कि ये एक्ट वगैरह है जो आपके लिए थोड़े काम हो सकते हैं। लास्ट में आपके water prevention and control pollution जो था आपके पॉल्यूशन वो था 1974 में जो आया था, इसके बारे में अगर बात करें तो ये वाला जो एक्ट है ये भी आपके एक्ट है, ये बहुत बड़ा है, अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ना बहुत मुश्किल है, नहीं पढ़ सकते इन सभी चीजों को, लेकिन एक बार सरसरी निगाहों से अगर आप देख के चले जाते हैं तो अगर कहीं क्वेश्चन आता है तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखिए इसमें अलग अलग चैप्टर अलग अलग सेक्शन बनाए गए हैं और इन्हीं सेक्शन के थ्रू आप क्या कर सकते हैं कि वो जो क्वेश्चन पूछा था उन क्वेश्चन को क्या करते हैं, अटेम्प्ट करते हैं। देख लीजिए कितने सेक्शन है, सिक्सटी फोर सेक्शन हैं, समझ गए क्या? चैप्टर कितने हैं, चैप्टर हैं आपके टोटल कितने, ट्वेंटी, आपके टोटल एट चैप्टर हैं, टोटल आठ चैप्टर बनाए गए हैं, ठीक है। पेनल्टीज के बारे में कौन से चैप्टर में है, चैप्टर नंबर सेवन पेनल्टीज और प्रोसीजर के बारे में, इस तरह का। ये तो बात हुई किसकी, ये तो बात हुई है आपके कि जो एक्ट वगैरह थे। अब यहाँ पर एक चीज और बचती है, ध्यान से समझना, ये भी समझना किसको करना है किसको नहीं करना है, ठीक है ना, किसको करना है किसको नहीं करना। मान लीजिए किसी बालक ने अब तक जो पढ़ाया है वो बहुत अच्छे से पढ़ लिया, रिवीजन भी हो चुका है, तो वो एक चीज और ट्राई करके जा सकता है। अगर आपको थोड़ा सा और एडवांस रहना है बाकी लोगों से, तो ये एडवांस कौन से बच्चे रहेंगे, वो एडवांस रहेंगे, वो एडवांस में रहेंगे जिन्होंने पढ़ा हुआ है। ऐसा नहीं कि तुमने पुराना पढ़ा नहीं और जो मैं बता रहा हूँ वो तुम करने लग जाओ। सीपीसीबी जो है, उस सीपीसीबी की जो वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर अगर आप जाते हो, ठीक है, सीपीसीबी की वेबसाइट पर जाइए आप। सीपीसीबी की वेबसाइट पर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है एनवायरमेंट एक्ट एंड रूल। जैसे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन है, उस पर आप जाइए तो एक्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर डिटेल दी हुई है। तो एक्ट तो मैं दे ही रहा हूँ, एक्ट की तो आपको जरूरत है नहीं। क्या एक्स्ट्रा है, ऊपर लिखा हुआ है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड में लिखे हुए हैं अलग अलग स्टैंडर्ड। जैसे मान लीजिए एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड की बात करता हूँ, तो आप एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड में जा सकते हो। एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड का यहाँ पर डेटा दिया हुआ है, ये ऑफिशियल डेटा है। वैसे तो मैंने आपको पढ़ा दिया है, है ना, ऑफिशियल डेटा मैंने पढ़ाए, फिर भी कोई ऐसा डेटा रह गया हो जो मैंने नहीं पढ़ाया हो तो उसको क्या कर सकते हो, यहाँ से एक बार जाकर के विजिट कर सकते हो। जैसे वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं, तो वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड कौन कौन से उनके बारे में देख सकते हो। जैसे वाटर क्वालिटी क्राइटेरियाज हैं, आपके डब्ल्यू एच ओ के ड्रिंकिंग वाटर की स्पेसिफिकेशन है, बी I S की क्या स्पेसिफिकेशन है, जो आपके क्वेश्चन आता भी है कि one zero five double zero दो हजार बारह के अकॉर्डिंग बताइए कि आपके कितना आर्सेनिक होना चाहिए, कितना आपके बीओडी होना चाहिए। तो ये सारी जानकारी कहाँ है, ये सारी की सारी कोड से मिलती है, ये सारी की सारी जो है परमिसिबल लिमिट्स यहाँ से मिलेंगी। जैसे कि आपको याद हो तो ये वाली जो टेबल मुझे बैकग्राउंड में दिख रही है, ये टेबल मैंने आपको समझाई थी कि पीएच वैल्यू कितनी होनी चाहिए, कलर की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, टर्बिडिटी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए। तो ये टेबल नंबर वन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। टेबल नंबर वन से सिविल सर्विसेज में, इंजीनियरिंग सर्विसेज में, गेट में और, और कौन सा स्टेट जेई में, एसएससी में तो खैर इससे क्वेश्चन नहीं आए हैं, लेकिन उनमें क्वेश्चन आए हुए हैं इसी टेबल से, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। भैया पूछ लेते हैं पीएच वैल्यू कितनी होनी चाहिए, है ना, टर्बिडिटी कितनी होनी चाहिए आपकी, तो इस तरह के सवाल पूछ लिए जाते हैं, समझ गए। इसके अलावा table number two very very important है, कौन कौन से सब्सटेंस हैं, उनकी रिक्वायरमेंट कितनी है, पर, यानी एक्सेप्टेबल लिमिट कितनी है, और परमिसिबल जो लिमिट है उससे आप ज्यादा नहीं जा सकते हो, मैक्सिमम जो वैल्यू हो सकती है वो कितनी हो सकती है। उसके लिए मेथड ऑफ टेस्ट कौन सा है, तो टेस्ट में तो आपको नहीं जाना, बहुत लंबी खीर हो जाएगी, लेकिन इन चीजों के बारे में थोड़ा सा आप विजिट कर सकते हो। यहाँ से क्वेश्चन आए हुए हैं कैडमियम की, साइनाइड की, लेड की, मरकरी की, है ना, निकल की वैल्यू कितनी कितनी होती है, इनके बारे में यहाँ से आपको जानकारी मिलेगी। रेडियो एक्टिव मटेरियल के बारे में पता चलेगा, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो होते हैं उनकी वैल्यूज के बारे में पता चलेगा, समझ गए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं ये आप यहाँ से जाकर के देख सकते हैं। बायोमेडिकल वेस्ट है, बायोमेडिकल वेस्ट के बारे में अगर स्टडी करनी है तो बायोमेडिकल वेस्ट की आप यहाँ पे जाकर के क्या कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको चेक करना है कि आपके अलग अलग नॉइस पॉल्यूशन है, नॉइस के बारे में देखो, नॉइस के बारे में बात कर लेते हैं कि नॉइस पॉल्यूशन जो है उस नॉइस पॉल्यूशन की लिमिट्स क्या होती है व्हीकल्स की। तो आप यहाँ पे सर्च करोगे तो व्हीकल्स की लिमिट आ जाएगी कि भैया अगर आप लिमिट्स की बात करते हैं, फर्स्ट जनवरी 2003 में ये डेटा वो उन्होंने रिलीज किया था, उसके हिसाब से कि टू व्हीलर थ्री व्हीलर के कितने डीबी की आपके मैक्सिमम जो वैल्यूज हैं ये आपके अलग अलग वैल्यूज होनी चाहिए, तो ये सारी पता चल जाती हैं, है ना। और आपके कौन सा आपके जो भारत का राजपत्र था जो, जो आपके पब्लिश किए जाते हैं वो कौन सा राजपत्र था, जैसे अगर आप इसको पढ़ते हैं तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, आपको बताया भी गया था कि आपके क्या होता है कि जैसे मान लीजिए अब बिजी एयरपोर्ट है और दिन का समय है, बिजी एयरपोर्ट है दिन का समय है, तो मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट कितनी हो सकती है, सत्तर डीबी हो सकती है। रात में थोड़ी कम हो जाती है तो पैंसठ डीबी हो जाएगी। अदर एयरपोर्ट है तो उनके लिए पैंसठ होती है, और जबकि रात में क्या हो जाती है, साठ हो जाती है, है ना। तो बिजी एयरपोर्ट में थोड़ा ज्यादा रखा जाता है वैल्यूज को। वैसे तो काफी सारी चीजें इंक्लूड है, लेकिन सभी चीजों को इंक्लूड करना बहुत मुश्किल हो जाता है, समझ गए क्या? सभी चीजों को सभी चीजों को इंक्लूड करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, समझ गए। लेकिन फिर भी ये चीजें कौन कर सकता है, जिसके पास थोड़ा टाइम है, कल का दिन एक्स्ट्रा है वो कर सकता है। लेकिन जिसके पास टाइम नहीं है और जिसने पुराना ही नहीं पढ़ा है उसको प्रेफर करना है कि वो पुराना पढ़े, समझ गए क्या? बोलिए, अगर किसी का कुछ कुछ पूछना हो किसी को कुछ तो वो पूछ सकता है, फटाफट से पूछिए। नीचे अगर आप पढ़ेंगे तो नीचे साफ साफ लिखा हुआ है कि आपके जो डीबी की जो वैल्यूज होती हैं उन वैल्यूज के बारे में लिखा हुआ है। साथ ही साथ में आपके जो रेंज होती है, ह्यूमन रेंज, वो कितनी होती है, ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज आपकी जो क्या है वो रेंज होती है। इसको मेजर पूछ ले कि इसको मेजर किया जाता है, देखो ट्वेंटी से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज होती है। पूछा गया है कि किसमें मेजर किया जाता है, तो नॉइस का जो मेजरमेंट है वो किसमें किया जाता है, डेसिबल यूनिट्स में किया जाता है। बिजी एयरपोर्ट्स क्या होता है, टेक ऑफ या लैंडिंग वगैरह का जो केस होता है उसमें कौन कौन सी आवाज किस तरह से आपके नॉइस वगैरह प्रोड्यूस होते हैं। तो एयरपोर्ट के रिगार्डिंग ये पूरा का पूरा डेटा था। इस तरह की चीजें पूछ ली जाती हैं। ओके, किसी भी प्रकार का किसी का सवाल हो तो पूछ सकता है। देखिए, अगर आप जेएसओ के स्टूडेंट हैं, ध्यान से समझना, अगर आप जेएसओ के स्टूडेंट हैं तो न्यूमेरिकल से आपको नहीं घबराना है, क्योंकि न्यूमेरिकल दो तरह के आएंगे। एक तो वो जो बहुत ईजी होंगे, जो आपने पढ़ा है उसको इंप्लीमेंट करके आ जाएंगे, या फिर ऐसे आएंगे जो आउट ऑफ द ट्रैक होंगे बिल्कुल, या जिनमें कैल्सी की आवश्यकता होगी, समझ गए क्या, जिनको समझना बहुत मुश्किल होगा। और अगर आप उस क्वेश्चन की तरफ जाते हैं तो बाकी के तीन चार क्वेश्चन आप खराब कर रहे हैं, समझ गए। तो न्यूमेरिकल को इग्नोर करना है स्टार्टिंग में, इग्नोर को नहीं करना, अटेम्प्ट नहीं करना है, न्यूमेरिकल को इग्नोर करो। जब आपका पेपर सॉल्व हो जाता है और आपको लगता है जो मुझे आता था वो मैंने सॉल्व कर लिया है, उसके बाद में फिर न्यूमेरिकल को छेड़ना है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप जे डबल ई के स्टूडेंट हैं तो मित्रों एनवायरमेंट में आपके वाटर वाला जो चैप्टर है, चाहे क्वालिटी पैरामीटर्स की बात हो, चाहे वेस्ट वाटर के वेस्ट वाटर के ट्रीटमेंट की बात हो, इनको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, एफ अपॉन एम रेशियो पढ़ के जाना, आपको मतलब ए एस पी का जो ए एस पी का जो प्रोसेस है उसको आप पढ़ के जाना, वहां से क्वेश्चन भी बनेंगे और हो सकता है न्यूमेरिकल भी बन जाए फिर से, समझ गए क्या। और पेपर का आप खुद एनालिसिस कर सकते हो, प्रीवियस पेपर को रख करके देख सकते हो कि क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो इंजीनियरिंग में वो कहां कहां से किस तरह से पूछे जा सकते हैं, समझ गए।
लास्ट टाइम आपको यही पढ़ना है कि आपने जो पढ़ा हुआ है उसको रिवीजन करना है। रिवीजन, देखो स्टूडेंट का सिलेक्शन उसी का होता है जिसने जो पढ़ा है वो अंतिम समय तक उसे वो याद रहता है। जिसे अंतिम समय तक याद रहेगा उसे ही, उसका ही सिलेक्शन होगा। पढ़ाया मैंने आप सबको, दो ढाई हजार तीन हजार बच्चे जो हैं कंटिन्यू जुड़े हुए हैं, पांच पांच हजार तक बाद में व्यू आ जाते हैं, लेकिन पर डे के हिसाब से एक डेढ़ हजार बच्चे वीडियो देखते हैं, लेकिन सिलेक्शन डेढ़ हजार का थोड़ी होगा। सिलेक्शन किसका होगा? सिलेक्शन उन डेढ़ हजार में से उस बच्चे का होगा जिसने वो, वो जो उस समय पढ़ा था और एग्जाम तक उसने उसे याद रखा है। क्योंकि मैं किसी को कान में जाकर के स्पेशली बात नहीं बोल रहा हूँ, सबको उसी तरीके से समझा रहा हूँ कौन दिमाग में हिट कर रहा है। मैंने क्या कहा था, अगर याद हो, आपका जो दिमाग है इसमें क्या है, कमरे बने हुए हैं, बहुत सारे कमरे बने हुए हैं, फाइल्स बनी हुई हैं, और किस कमरे में किस डेटा को फीड करना है वो इस, इस स्टूडेंट्स की आर्ट होती है, उसकी कला होती है। समझ गए? उसकी कला क्या होती है? उसकी कला यही होती है कि वो कौन से कमरे में किस चीज को स्टोर करेगा, डेटा स्टोर करेगा। जिसने चीजों को अलग अलग कमरों में अलग अलग जगह पर स्टोर किया हुआ है, मॉड्यूल वन को इस कमरे में रखा जाएगा, मॉड्यूल टू को इस कमरे में रखा जाएगा, तो वो कमरे से चीजें बाहर भी जल्दी आएंगी जब आपको जरूरत पड़ेगी। और आपने एक ही कमरे में सबको रखा हुआ है तो कचर पचर हो जाएगी, कंफ्यूजन हो जाएगी, जैसे कि होती है। समझ गए? जिस दिन ये कला आपको आ गई उस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा। समझ गए? मेरा मेरा क्या है, मेरा क्या रोल होता है? मेरा रोल सिर्फ इतना है कि आपके आसपास जो चीजें पड़ी हुई हैं उनको एक जगह लेकर के आना, थोड़ी इजी लैंग्वेज में बता देना। टीचर का काम सिर्फ इतना होता है। यानी आपको भी पता है, आपको भी पता है कि यार मैं हूं तो मैं ऐसा तो हूं नहीं कि एनवायरमेंट इंजीनियरिंग घर बना बना के आपको देता हूं। मैं भी कहीं ना कहीं से डेटा जो है किसी बुक से या कहीं से कोई बुक वगैरह बनी हुई है, किसी बड़े आदमी ने बनाई हुई है, किसी ने, है ना, साइंटिस्ट वगैरह ने या बड़े बड़े जो आपके प्रोफेसर हैं उनके पास जो डेटा लिखा हुआ उसी डेटा को बहुत ईजी वे में सिंपलीफाई करके आपको मैं समझा देता हूँ, वरना किताबें तो आपके पास भी पड़ी हुई हैं। तो मेरा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि मैं आपको चीजें प्रोवाइड करवा सकता हूँ बहुत ईजी सिंपल लैंग्वेज में, उन चीजों को रखना, स्टोर करना और जरूरत पड़ने पर उनको आउटपुट देना, बाहर निकालना, वो आपका काम है। समझ गए? ये कला अपने आप आएगी, मेहनत करोगे ना अपने आप कला आएगी। मेडिटेशन किया करो, मेडिटेशन किया करो, शांत रहा करो, कम बोला करो, जब जरूरत पड़े तभी बोला करो, शांत रहा करो। जितना कम बोलोगे, जितना कम बोलोगे, समझ गए, जितना कम बोलोगे उतना ही दिमाग जो है, उतना ही दिमाग क्या चलेगा, थोड़ा ज्यादा चलेगा। कम बोला करो, चिंतन किया करो, जितना ज्यादा चिंतन करोगे, मेडिटेशन करोगे, दिमाग शांत रहेगा। जो कमरे जो है ना आपके जिनमें कचरा भरा हुआ है वो कचरा खाली हो जाएगा, कमरे खाली रहेंगे तो ज्ञान की बातें वहां पर जाएंगी। जिनका एडमिट कार्ड नहीं हो रहा है, जिनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, अब उनका हम मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, एक्चुअल सच में कुछ नहीं कर सकता। मेरे को बहुत कॉल आ रहे हैं सुबह से, कैसे डाउनलोड नहीं हो रहा, डाउनलोड नहीं हो रहा। मेरे क्या है, चचा नहीं है वहां पर, मेरे चचा हैं वो नहीं है डिपार्टमेंट में, जिनको मैं ये कह सकूँ कि बच्चों का डाउनलोड नहीं हो रहा है, घर भिजवाओ इनके। क्या करूं, मैं भी कुछ नहीं कर सकता, डाउनलोड नहीं हो रहा है तो यार उसमें कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, मैं मजबूर हूँ। आपके पास यही ऑप्शन बचता है कि अगर आप जयपुर के हैं तो आप डिपार्टमेंट जाइए सीधे कल सुबह मोटरसाइकिल लेकर के और उनके जाकर के बोलिए क्या वेबसाइट है तुम्हारी, हमारा डाउनलोड क्यों नहीं हो रहा है एडमिट कार्ड। क्योंकि कुछ बच्चों का हो रहा है, कुछ बच्चों का नहीं हो रहा है। बताइए।
स्क्रीनशॉट ललित कुमार जी, ललित कुमार जी कैसी बकवास बातें कर रहे हो आप। पेपर उसमें लिखा हुआ इंस्ट्रक्शन में डिजिटल जो गैजेट्स हैं वो अलाउ नहीं है, घड़ी अलाउ नहीं है, बेल्ट अलाउ नहीं है, और आप वहां मोबाइल लेकर के जाओगे बोलोगे ये रहा हमारा एडमिट कार्ड। हद करते हो यार, समझ गए। हैप्पी राम मीणा कह रहे हैं डिफरेंट लॉगिन है जे डब्ल्यू जेएसओ के लिए, बिल्कुल सही बात है। ऊपर और नीचे दो अलग अलग ऑप्शन हैं, वहां से अलग अलग जगह से अलग अलग आपको डाउनलोड करने हैं। अच्छा, स्क्रीनशॉट का प्रिंट आउट लेकर के जाना है, हाँ स्क्रीनशॉट का प्रिंट आउट लेके जाना है, उसको एडिट कर लेना, दिक्कत क्या है उसका एडिट कर लेना, पता ही नहीं चलेगा उनको। अब अब दो मिनट में आपको थोड़ा सा, अब पढ़ाई की बातें खत्म हो चुकी है, ठीक है, पढ़ाई की बातें खत्म हो चुकी है। अब मैं आपको पाँच मिनट में आपसे बात करना चाहता हूँ और आपको थोड़ी सी एनर्जी देना चाहता हूँ, ताकि जो कल का एग्जाम है, उस मतलब परसों का जो एग्जाम है, उस परसों के एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएँ और कल का जो दिन है उसको प्रॉपर वे में यूटिलाइज कर पाएँ आप। तो अगर आप रेडी हैं, जो बच्चा सुनना चाहता है पाँच मिनट वो रुके, और बाकी जो पढ़ाई करना चाहता है, जो जाना चाहता है वो जा सकता है, जिसको ज़रूरत कम है पॉजिटिव एनर्जीज की या थोड़ी मोटिवेशन की, वो जा सकता है, वो अपनी पढ़ाई कर सकता है। तो आप रेडी हो जाइए। मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ। मेरे पास में कल परसों एक कॉल आया था दो तीन दिन पहले, कोई स्टूडेंट थी, लड़की थी, और उस, उसको पीडीएफ वगैरह चाहिए थी, तो कि सर मुझे मटेरियल चाहिए, स्टडी मटेरियल वगैरह चाहिए। तो स्टडी मटेरियल वगैरह उनको क्या है शेयर किया। तो उनसे जब पैसे वगैरह के बारे में पूछा कि सर कितने रुपए सेंड करने हैं, तो उनको बताया कि भाई पच्चीस रुपये की पीडीएफ है, वो आपको शेयर कर रहे हैं, और वीडियोज़ वगैरह आपने देखे होंगे वो अवेलेबल हैं, तो उन्होंने कहा हाँ क्या वहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है। तो इस तरह से बात की, तो उनका एक सवाल था कि सर ये जो स्टडी आप करवा रहे हो, तो इसका कारण क्या है कि इतनी आपने कम जो है वो क्यों रखा हुआ है, प्राइस को इतना कम क्यों रखा हुआ है? क्योंकि इतनी प्राइस में अगर आप चीज़ों को मैनेज कर रहे हो तो मैनेज करना थोड़ा मुश्किल होगा, जिसका कारण क्या है इसके पीछे का। तो अब इसके इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण दो हो सकते हैं। एक तो ये कारण हो सकता है कि स्टार्टिंग में जो नए मार्केट में कभी भी कोई कंपनी आती है ना, तो वो हमेशा क्या करती है, कम प्राइस पर चीज़ों को स्टार्ट करती है या जगह जगह पहुंचने के लिए वो फ्री में या कम पैसों में स्टार्ट करती है। बाद में जब वो एक अप्रोच पर पहुंच जाती है, एक प्लेटफॉर्म पर, एक लेवल पर पहुंच जाती है, फिर वो अचानक से क्या कर देती है, अपनी चीज़ों को इंक्रीज करना स्टार्ट कर देती है, यानी बढ़ाना स्टार्ट कर देती है, है ना। या तो एक तो ये कारण हो सकता है, या फिर एक ये भी कारण हो सकता है वो चाहती है कि यार हम जो है कम पैसों में कम चीज़ों में लोगों तक हम पहुंच पाएँ, समझ रहे हो। तो ये दो मकसद हो सकते हैं। अब हमारा क्या सीन था कि भाई हम, मैं मेरी खुद की बात कर लेता हूँ कि मैं बहुत बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड, मतलब इतना बुरे बैकग्राउंड से, इतने बहुत ज़्यादा गरीब बैकग्राउंड से मैं आता हूँ, जहाँ पर एक तो दो तरह के आप मान सकते हो, एक तो वो परिवार जिसमें पैसे की कमी है, ठीक है, एक दूसरा वो परिवार जहाँ पर कोई भी शिक्षित नहीं है, तीसरा वो जहाँ पर आज की तारीख में जो चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है अलग अलग गाँवों में, अलग अलग शहरों में, वो प्रोवाइड नहीं है। तो मैंने वो उन चीज़ों को झेला है, मैंने देखा है कि मैं किस तरह से मैं सर्वाइव करके चीज़ों को आगे ले जा ले जा करके और मैं पहुँचा हूँ यहाँ तक। मेरी मेरी खुद की पढ़ाई है, उसको मैंने कैसे मैनेज किया है, विदाउट मतलब किसी का गाइडेंस नहीं, विदाउट किसी गाइडेंस के मैंने कितनी ठोकरें खाई हैं, उन ठोकरों के बाद मैं संभला हूँ, आगे बढ़ा हूँ। समय के साथ में लोगों ने रोका भी है लेकिन नहीं रुका हूँ मैं, क्योंकि मुझे लगता था कि अगर मैं कुछ मेरे हिसाब से अगर मैं कुछ अच्छा करता हूँ मैं कर रहा हूँ, और मेरी ज़िंदगी में मैं चल भी रहा था, मेरा सब कुछ सही हो रहा था। लेकिन जब मैं ट्वेल्थ जब मैंने क्लियर किया था, उसके बाद में फिर जब मैं मेरे यहाँ पहुँचता था, जब गाँव में पहुँचता था, तो वहाँ जब मैंने देखा कि मेरे मैं स्पोर्ट्स पर्सन रहा हूँ मैं बहुत, मतलब मैं बहुत खेलता था, चाहे कबड्डी हो चाहे क्रिकेट हो। कबड्डी में राजस्थान लेवल पे कबड्डी भी खेली हुई है हमने, और जेडीसी जेडीसी जो है आपका जयपुर में चौगान स्टेडियम, क्रिकेट वगैरह भी खेली है, क्लब क्रिकेट भी खेला, मतलब खेलने कूदने में सही था मैं। तो अब गाँव में जब मैं जाता था तो मैं हमेशा खेलने पर ध्यान देता था, क्रिकेट वगैरह खेलता था। लेकिन उसी दरमियान गाँव घर पे गालियाँ भी पड़ती थी घर वालों से कि अगर ये इंसान अगर यहाँ पर ये कर रहा है, मतलब हमारे सामने माता पिता के सामने गांव में अगर ये इस तरह से क्रिकेट खेल रहा है दिन भर। और सबसे अलग चीज़ ये थी कि मैं खेलता था, मेरे साथ में मैं बाकी लोगों को भी खिलाता था, क्या तुम खेलो, खेलना अच्छी बात है, मैं उनको खिलाता था, उनको उनके साथ खेलता था, तो उनको लगता था कि यार ये खुद तो बिगड़ा हुआ है, ये हमारे बच्चों को भी बिगाड़ेगा और ये पक्का पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं करता है, ये सिर्फ जयपुर में क्या है, इसका यही काम है, उनको ऐसा लगता था। लेकिन मेरे साथ क्या था कि मैं यहाँ पर दस महीने ग्यारह महीने कंटिन्यू यहाँ रहता था। मुझे एक बार मौका मिलता था साल में मेरे घर से मिलने, घर वालों से मिलने का और घर पे जाने का, तो मैं फिर उस समय को मैं इस तरह से मैं जीता था कि मैंने कहा दोबारा मौका मिले ना मिले तो अपने को ये अच्छे से जीना है।
उस समय पर मुझे अप्रोच किया, क्योंकि मैं जयपुर में पढ़ाता था ऑलरेडी, ट्यूशन वगैरह पढ़ाता, वहाँ अप्रोच किया हमारे पड़ोस में किसी ने कि यार आप आए हुए हो यहाँ पे, आपको थोड़ा बहुत पढ़ाई वढ़ाई आती है तो आप पढ़ाओ। क्योंकि हालत ये थी कि हमारे गाँव में गिने चुने लोग हैं जिन्होंने कलम पकड़ना जिनको आता है, जिनको नाम वाम लिखना आता है। मेरे घर में मतलब एक भी इंसान ऐसा नहीं है जो टेंथ पास हो, आप समझ सकते हो। तो उस इंसान के लिए आगे पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाता है, गाइडेंस नहीं होती बिल्कुल भी। तो मैंने वहाँ पढ़ाना स्टार्ट किया फ्री ऑफ कॉस्ट। मैंने मैंने वहाँ के जो सरकारी स्कूल के बच्चे थे वहाँ पे जो रहते थे उनको मैंने पढ़ाया। उसके मैं दस पंद्रह दिन रहता था गाँव में, इतना ही मुझे मौका मिलता था, रहने का ज़्यादा मौका मिलता नहीं था। उनका मुझे फीडबैक इतना शानदार मिला कि पिताजी को और बाकी लोगों को बहुत कहा उन्होंने कि यार ये काम तो बहुत अच्छा हुआ कि आपका यार लड़का है वो बढ़िया काम कर रहा है। वहाँ मुझे पता चला कि यार जो मैं चीज़ पढ़ा रहा हूँ जयपुर में पैसे लेकर के, और इसी चीज़ को अगर मैं फ्री में पढ़ाता हूँ या ऐसे लोगों तक पढ़ाता हूँ मिनिमम कॉस्ट में जिनको रिक्वायरमेंट है, तो उसका इम्पैक्ट कुछ अलग होता है, उसका इम्पैक्ट अलग होगा। और कहीं ना कहीं मैं ऐसे लोग मैं ऐसे लोग ढूंढ सकता हूँ पूरे अपने ऑडियंस में से जिनको रियल में जरूरत है, जो एक्चुअल में AMIT SINGH BHADORIYA है, जहाँ से मैं गुजर करके आया हूँ, उनको मैं कुछ कर सकता हूँ, दे सकता हूँ उनको कुछ। तो मेरे पास में क्या था, मेरे पास में बहुत सारी चीज़ें थी, मेरे पास में बहुत सारी चीज़ें थी, तो बस उसी चीज़ को मैंने आगे रखा और धीरे धीरे मैं आगे बढ़ता रहा। तो उसी चीज़ को फिर मैंने आगे बढ़ाया। मैंने सोचा कि यार अपने पास में बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास में क्या होता है, मोबाइल वगैरह है और वो मोबाइल का रिचार्ज तो करते ही है, इंटरनेट तो होता ही है, अगर वो पढ़ाई भी करना चाहते हैं तो पढ़ाई कैसे कर सकते हैं। तो पढ़ाई का सीधा सीधा ऑनलाइन का सिस्टम चल ही रहा है। तो अगर मैं उनको इतने कम से कम प्राइस में अगर मैं चीज़ें प्रोवाइड कर सकता हूँ जिससे कि मेरा भी जो पूरा का पूरा जो सिस्टम चल रहा है वो भी प्रॉपर वे में रन हो सके और उस बच्चे की भी तैयारी हो जाए, तो उससे मजा आ जाएगा। तो उसी इसी इसी चक्कर में दिन रात लगे हुए रहते हैं कि अगर मैंने दस लोगों की या पांच लोगों की, एक एक की या सौ की जितनी की मैं ज़िंदगी बदल सकता हूँ, उनकी मैं बदलने की कोशिश में हूँ। और RSMSSB JE का जो रिजल्ट है डिग्री वाला, वो अगर मतलब एग्जाम कैंसिल नहीं होता, उसका अगर रिजल्ट आता तो उसका जीता जागता उदाहरण आपके सामने होता कि कितने कितने लोगों की मैं ज़िंदगी बदलने वाला था। लेकिन किस्मत मेरी भी खराब है और किस्मत मेरे स्टूडेंट्स की भी खराब है, कोई एग्जाम कैंसिल हो गया। अभी भी डिप्लोमा का रिजल्ट अटका हुआ है, मैं इस इंतजार में हूँ कि उसका रिजल्ट कब आएगा या उसका एग्जाम कब होगा, और वो भी आपके सामने होगा कि कितने रिजल्ट जो है वो हमारे सामने है। L N T B I S का जो बैच मैंने निकाला था, पूरे ऑल इंडिया में एक सौ बीस पोस्ट होती है, जिनमें से साठ एक्सटर्नल कैंडिडेट, साठ होते हैं इंटरनल कैंडिडेट, मतलब साठ बच्चे ऑल इंडिया से सेलेक्ट किए जाते हैं। साठ में से पैंतीस बच्चे का सिलेक्शन दिया था मैंने, साठ में से पैंतीस बच्चे जिनको पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट, एक सिंगल पैसा नहीं रहता। तुमसे तो फिर भी बीस रुपए, पच्चीस रुपए, तीस रुपए पीडीएफ वगैरह के लेता हूँ, क्योंकि उस समय मैं सिंगल पर्सन था जब मैं स्टार्ट कर रहा था। और अभी मेरे पास में टीम है, चार पांच लोग, उनको किराया देना पड़ता है, बहुत भी बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, तनख्वाह देनी पड़ती है, इसलिए पैसे की जरूरत पड़ती है। वरना मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट जीरो रुपए में मैंने उनको तैयारी वगैरह करवाई थी, उनको प्रिपरेशन वगैरह करवाई थी, मॉक इंटरव्यू तक लिए थे, मॉक इंटरव्यू तक उनको प्रोवाइड करवाए थे और उनका सिलेक्शन करवाया था।
तो वो अपने आप में एक खुशी वाली बात होती है कि जब आप किसी के लिए काम करते हो रिटर्न में उसका आपको गिफ्ट मिलता है तो वो मज़ा अलग होता है, समझ गए। तो अब मेरी तरफ से यही है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को तक मैं ये चीज़ें पहुँचाऊँ। मैं इसलिए कर रहा हूँ ये वाली बात, इसलिए कर रहा हूँ कि आप में भी, आप में भी वो क्वालिटीज़ हैं, आप में भी है कि आप अपने घर को, अपने परिवार को, सोसाइटी को अच्छा देखना चाहते हो। लेकिन कब देखोगे आप? आप तब देख पाओगे जब आप खुद ऐसी कंडीशन में हो। अगर आपकी थाली में दो रोटियां हैं, अगर आपकी थाली में दो रोटियां हैं और अगर आपके यहाँ कोई भूखा आता है और आप खुद भूखे हैं तो आप क्या कर सकते हो? आप इतना कर सकते हो कि एक रोटी उसे दे सकते हो, एक रोटी आप खा सकते हो, मैनेज करने की कोशिश करोगे। मान लीजिए चार भूखे अगर आपके घर पे आ गए, फिर क्या करोगे आप? आठ भूखे आ गए, फिर क्या करोगे आप? तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसके लिए आपको एक लेवल मेंटेन करना पड़ेगा। खुद की जेब में पैसे होंगे तभी आप किसी को खाना खिला सकते हो, क्योंकि पैसे की जो रिक्वायरमेंट है वो फुल फॉलो होगी किससे? नौकरी से, किसी ऐसे सोर्स से जहां से आप पैसा कमा सकते हो। और उसके लिए हमारे पास बेस्ट जो चीज है वो है गवर्नमेंट जॉब, जो हमारे सामने है, समझ गए। तो आपको क्या करना है, अगर आपको समय के साथ में आगे बढ़ना है तो आपके समय के साथ आगे बढ़ने के लिए गवर्नमेंट जॉब आपको मस्ट है, जरूरी है, चाहिए ही चाहिए। प्राइवेट में आपको पता है प्राइवेट में कितनी परेशानी है, कितनी दिक्कतें हैं। तो अगर आपको इसमें आगे बढ़ना है, घर वालों को खुश देखना है, खुद को खुश देखना है, आगे आने वाली जो लाइफ है उसको अगर बहुत अच्छे वे में निकालना है तो आपके लिए एग्जाम क्रैक करना ही मस्ट है, ये करना ही पड़ेगा आपको। और इसको करने के लिए करना क्या है, सिर्फ एक दिन बचा हुआ है, कल कल का दिन। उस कल के दिन में आपको जो आपने पढ़ा है उसे आप रिवाइज कीजिए, प्रॉपर वे में अच्छे से रिवाइज कीजिए। एग्जाम जब देने जाएं तो वहां पर डरना नहीं है बिल्कुल भी, नर्वसनेस फील होती है तो कुछ भी नहीं करना है, एक बार आंख बंद करनी है, सांस लंबी सांस अंदर लेकर के जानी है, लंबी सांस लेने के बाद में बाहर सांस निकालनी है, एक्सहेल करना है। ये प्रोसेस पांच बार करना। फिर भी अगर आपको दिक्कत होती है तो जैसे शेर दहाड़ता है वैसे दहाड़ना है अकेले जा करके, किसी के सामने मत दहाड़ना वरना दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो ये काम आप करना, इस काम से क्या होगा कि आपकी जो नर्वसनेस है वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। जैसे आप क्या करते हो, जैसे हम खांसते हैं ना, जोर से खांसते हैं, वैसे खांस लेना या जोर से हंस लेना, उससे क्या है स्ट्रेस एकदम खत्म हो जाता है। ज़्यादा स्ट्रेस हो तो अपनी जो आंखें हैं, भौएं हैं, यहाँ पर जो है एकदम ऐसे इस तरह से करना और आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो डाउन हो जाएगा एकदम। तो ये चीज़ आप कर सकते हो जब आपको डर लगे या स्ट्रेस फील हो, समझ गए क्या? तो ये चीज़ आप कर सकते हो। बाकी एक्स्ट्रा कुछ एफर्ट नहीं लगाना है। एग्जाम जब हो जाएगा, जब आप देख करके आएंगे, घर आकर के देखेंगे, तब आपको खुद फील होगा यार एग्जाम उतना हार्ड भी नहीं था, उतना खतरनाक भी नहीं था, मैं ही कुछ ना कुछ सिली मिस्टेक करके आया। तो ये सिली मिस्टेक जो है एग्जाम के बाद करो, उससे पहले कि ये मिस्टेक्स पहले ही करके चले जाओ, इसलिए टेस्ट वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं आपको। गलतियां आप कर ली, वहां गलती मत कीजिए आप, समझ गए। बाबुल आरजू बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और जो इंस्ट्रक्शन जो थी, इंस्ट्रक्शन आपको मैंने बता दी है क्या क्या इंस्ट्रक्शन आपकी हो सकती हैं, समझ गए।
हम्म, डिप्लोमा वाला राहुल तिवारी, डिप्लोमा वाला मुद्दा मैं कह तो रहा हूँ, वो इतना मतलब मेरे लिए इतना दुखदाई है जिसकी मैं कह नहीं सकता हूँ। मेरे लिए बहुत, मेरे लिए खुद वो परेशानी वाली बात है। अब पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, पेपर का सुनना ध्यान से। पेपर कैसे अटेम्प्ट कर सकते हो आप? पेपर अगर आपको अटेम्प्ट करना है, क्योंकि ऑफलाइन पेपर है तो ध्यान से समझना क्या करना है आपको। ऑफलाइन पेपर है आपका, ये तो आपको पता ही, पता चल ही गया है और ये मैंने बता भी दिया था कि ऑफलाइन पेपर आपका होने वाला है। आपको क्या करना है कि जब आप अटे-, आप, आप अटेम्प्ट करने जब जाएंगे पेपर को, तो आपको क्या करना है, एक आपको इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है, जहां पे भी बैक में अगर रफ पेज हो या बॉटम में हो, ऐसा एक बॉक्स बनाना है, इस तरह से एक टेबल बनानी है जिसमें आपको यहाँ लिखना है फर्स्ट और यहाँ पर लिखना है आपको सेकंड, ठीक है। और यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड में पता है क्या करना है आपको, जैसे मेरे सामने जब पेपर आएगा तो जब मैं पेपर को अटेम्प्ट करने बैठूंगा तो अटेम्प्ट करते समय मुझे क्या करना होगा कि मेरे साथ में क्या होगा, जब मैंने फर्स्ट टाइम पेपर दिया तो कम से कम ऐसे क्वेश्चन होंगे 50%, 60%, 70% जो मुझे याद था उसके बेसिस पर मैंने कर दिया है, फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने उन क्वेश्चन को कर दिया है। बट कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे यार मैंने पढ़ाया है, मैंने पढ़ा है, सर ने पढ़ाया है या मैंने किसी किताब में देखा था, लेकिन मैं श्योर नहीं हूं इनमें से आंसर कौन सा होगा, कंफ्यूजन है इन दोनों में ऑप्शन में से। तो उन क्वेश्चंस को आप फर्स्ट अटेम्प्ट में लिख लीजिए, जैसे 5 नंबर का क्वेश्चन है या 8 नंबर का क्वेश्चन है या 9 नंबर का है, 10 नंबर का है, ऐसे आप उनको वहां पर लिखिए, समझ गए। सेकंड ऑप्शन में क्या लिखना है, सेकंड लिस्ट में आपको वो क्वेश्चन लिखने हैं जिनके बारे में ना तो आपने पढ़ा है ना कुछ पता है, कुछ भी आइडिया नहीं, उनको लिखना है सेकंड ऑप्शन में, समझ गए। सेकंड ऑप्शन में उनको लिखना है। ये लिखने का कारण क्या है, क्यों लिख रहा हूं मैं, मैं इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि देखो अगर मैंने जो क्वेश्चंस मुझे नहीं आते हैं, बिल्कुल नहीं आते हैं, उनको मैंने अलग अलग कर दिया बिल्कुल, तो मुझे पेज पलटने की जरूरत नहीं होगी, समझ गए क्या, पेज पलटने की जरूरत नहीं होगी बिल्कुल भी, टाइम मैं बचा सकता हूं क्योंकि मैंने पहले क्वेश्चन नंबर लिखे हुए हैं, तो डायरेक्टली मैं उस क्वेश्चन पर जाऊंगा जिसको मैं अटेम्प्ट कर सकता हूं बहुत अच्छे तरीके से, समझ गए। तो यहां से आप क्या कर सकते हो, सेकंड अटेम्प्ट में जब एक बार पेपर हो जाएगा तो जो फर्स्ट आपने लिखा हुआ है तो वहां पर आप जाइए, वहां पर जो जो क्वेश्चन थे जिनमें कंफ्यूजन था उनको आपको ट्राई करना है कि इनमें से कौन क्वेश्चन से क्वेश्चन है जिनको आप अच्छा कर सकते हो, समझ गए। पहली बात तो ये, इन क्वेश्चन को आपको ट्राई करना है यहाँ पर, इस ये तो सेकंड ऑप्शन इसको ट्राई करना ही नहीं है, एक बार एक बार इसको छोड़ दीजिए, आप बैक आइए, आप कैलकुलेट कीजिए आपने कितने क्वेश्चन कर लिए हैं, कितने क्वेश्चन कर लिए हैं। मान लीजिए 150 क्वेश्चन है और आप लगभग लगभग 100 से लेकर के 110 के बीच में क्वेश्चन करके बैठे हैं, 100 से लेकर के 110 के बीच में क्वेश्चन करके बैठे हैं, तो आपको ये जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर जाना नहीं है, यहाँ पर नहीं जाना है, यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं जाना है, गलती नहीं करनी है। बशर्ते आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो 100 से 110 के बीच में जो नंबर आ रहे हैं आपके, वो सॉरी क्वेश्चन जो आपने अटेम्प्ट किए हैं, इनमें एक्यूरेसी लगभग लगभग 90% के आसपास हो, 85 तो 100% ऊपर होनी चाहिए तो ही, क्योंकि उसी हिसाब से तो मार्क्स आपके बनेंगे, मार्क्स उसी बेसिस पर बनेंगे। पहली बात तो ये ध्यान से समझना। दूसरी बात, मान लीजिए बहुत गड़बड़ हो गई है और पेपर जो आपने अटेम्प्ट किया है अब तक फर्स्ट और सेकंड में आपके क्वेश्चन सही हुए हैं 60, 60 क्वेश्चन सही हुए हैं तो 60 क्वेश्चन सही करके आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते हो। तो आपको जबरदस्ती फिर क्वेश्चन को क्या करना होगा, अटेम्प्ट करना होगा। मतलब क्या है, अगर आपका स्कोर आपको लगता है कि मेरा स्कोर 250 और 300 के बीच में चल रहा है तो जबरदस्ती अटेम्प्ट नहीं करने हैं, जबरदस्ती अटेम्प्ट नहीं करने हैं। और अगर किसी का स्कोर 300 प्लस चल रहा है तो उसको तो बहुत सोच समझ के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, आगे अटेम्प्ट करने ही नहीं है। समझ गए क्या? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। हो सकता है अभी चीजें उतनी समझ में नहीं आए, लेकिन जब पेपर दे करके तुम आओगे तब रो रहे होगे। क्यों रो रहे होगे? मान लो अगर आपने 10 क्वेश्चन गलत कर दिए हैं जबरदस्ती जल्दी जल्दी में, तो उससे क्या होगा, उससे ये दिक्कत होगी कि 10 क्वेश्चन की वजह से जो 10 नंबर हैं वो तो आपके माइनस होने होने वाले हैं, और जो दो, 10 क्वेश्चन की वजह से जो प्लस होने वाले थे वो भी अब आपको नहीं मिलने वाले हैं। समझ गए क्या? तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, 10 क्वेश्चन भी गलत हो जाते हैं तो। इस, इस बात का विशेष ख्याल रखना, क्वेश्चन वही अटेम्प्ट करें जो आपको आते हैं। हाँ, अगर आपके 4 ऑप्शन में से 2 ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिए, तभी तो मैं बोला एलिमिनेशन लगाया करो, 2 ऑप्शन बचते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को आप कहाँ रखना है, सेकंड यहाँ कैटेगरी में रखना है, और उनको कब अटेम्प्ट करना है, उनको तब अटेम्प्ट करना है जब आपको जरूरत पड़ती है। राकेश चौधरी जी, इसका मैं कुछ नहीं कह सकता कि लॉक नहीं किया था, एक बार आप ऑफिस जाकर के पता कर लीजिए ना। सोनल, सोनल सोडावत जी क्या कह रहे हैं आप, मैं समझा नहीं आपकी बात, बताइए सोनल जी, बताइए आपका क्या कमेंट है। अगर किसी ने 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तो शायद 18 होते हैं, 180 नंबर होते हैं, तो वो बाहर हो जाएगा, वो बाहर हो जाएगा। कितने बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, ये तो एग्जाम दे करके आएंगे तब पता चलेगा कितने बच्चों ने एग्जाम दिया है। मैं किसी को रोक सकता हूं क्या? भैया आप एग्जाम देने कल मत जाना, क्योंकि मैंने गलती से YouTube चैनल पर यह कह दिया है कि इतने बच्चे ही एग्जाम देने जाएंगे, ऐसा कहूंगा क्या मैं? बताइए कैसी बातें करते हो आप। सेफ स्कोर मैं बता रहा हूं ना, विजय रॉक मैं बता रहा हूं, लगभग आपको 250 प्लस मार्क्स रखने ही रखने होंगे, तभी आप इस एग्जाम को क्या कर सकते हो, क्वालिफाई कर सकते हो। 250 से कम है तो बहुत मुश्किल हो जाएगा चीजों को मेंटेन करना, समझ गए? छोटे लाल मीणा जी धन्यवाद। नीरज, नीरज जी नेगेटिव मार्किंग कितनी है, कितना, कितनी जल्दी आपने ये सवाल पूछा है। एक क्वेश्चन 3 नंबर का है, एक क्वेश्चन 150 क्वेश्चन हो गए, 450 नंबर आपको मिल जाएंगे। गलत किया तो माइनस वन मार्किंग है, मतलब वन बाई थर्ड मार्किंग है एक्चुअल में, जितना का मार्क्स है उससे वन बाई थर्ड। 3 नंबर का हो गया तो थ्री बाई थ्री करोगे तो 1 मार्क्स की मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग हुई। सोनल कितने बच्चे एग्जाम देंगे इस बात का आप कैसे आइडिया लगा सकते हो?
अदर स्टेट वाले एलिजिबल हैं, बिल्कुल एलिजिबल हैं। प्रतिभा गुप्ता जी तुक्का नहीं लगाना है, मैंने कहा ना तुक्का जैसी चीज आपको अप्लाई नहीं करनी है। तुक्का जैसी चीज तभी अप्लाई हो सकती है जब आप फिफ्टी फिफ्टी आप श्योर है, मतलब दो ऑप्शन है, इनमें से कोई एक ऑप्शन हो सकता है, वो अटेम्प्ट करना है, वो भी कब करना है, जब आपको लगता हो कि यार मैं तो करो या मरो की स्थिति में हूं, मैंने तो क्वेश्चन ही अस्सी किए, मैंने क्वेश्चन ही सत्तर किए और मैं तो बाहर हो जाऊंगा क्योंकि ढाई सौ नंबर आने से रहे, तो फिर उस केस में वो चीज अप्लाई करनी है। तीन सौ प्लस नंबर आपके आ रहे हैं और आप फिफ्टी फिफ्टी वालों में लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, आप गड्ढे में आ जाएंगे। और ऐसा हुआ है मित्रों, ऐसा होता है, समझ गए, समझ गए। तुक्के का ट्राई ना करना, मेरी एडवाइस, तुक्के का ट्राई मत करना, वरना बाद में आकर के रोना पड़ेगा, तुमसे कम नंबर वाला सिलेक्शन लेके बैठ जाएगा। न्यूमेरिकल्स को एक बार ट्राई मत करना, थ्योरी को ट्राई करना पहले, उससे समय बचेगा, कॉन्फिडेंस आपका लेवल बढ़ जाएगा। और मान लीजिए अगर आपने न्यूमेरिकल में फंस गए तो न्यूमेरिकल में जितना टाइम लगेगा उतना टाइम में आप बाकी के तीन चार क्वेश्चन कर सकते हो। टाइम कम होगा तो जो, जो सोचने का तरीका है ना आपका, वो सोच नहीं पाओगे, फिर आपको लगेगा समय खत्म हो रहा है, ठीक है। और समय आपके पास इनफ है, अगर आप न्यूमेरिकल्स को नहीं करते हो और थ्योरी को पहले करते हो तो बहुत समय मिलेगा सोचने का। प्रीवियस ईयर कट ऑफ 300 में से थी, previous year question, previous year जो कट ऑफ थी 300 में से थी, और उस समय की negative marking one by, one by two थी, मतलब आप कह सकते हो 50% नेगेटिव मार्किंग थी उस समय। मतलब एक क्वेश्चन को अगर सही करते हो तो दो, दो नंबर मिल रहे थे आपको, तो डेढ़ सौ का हो गया कितना, 300, और माइनस, माइनस मार्किंग कितनी थी, एक नंबर की थी, 50% माइनस मार्किंग थी। सोचिए बहुत हाई लेवल की थी। उस समय पर भी कट ऑफ का आप देख सकते हो, कट ऑफ इतनी ज्यादा, कट ऑफ इतनी कम जाने का कारण क्या था, यही कारण था मेन, ठीक है। ऊपर से।